Welcome to ROSHI HAYAT kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे halwa, एक बहुत ही टेस्टी halwa बनाएंगे। हम बनाएंगे kele ka halwa, जो कि बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक होता है और खाने में बहुत ही मज़े का होता है। तो चलिए बिना देरी के इस केले के हलवे को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो kele ka halwa बनाने के लिए मैंने एक पैन ले लिया है और उसमें डाल दिया है मैंने घी। तो मैंने यहाँ पर अभी सिर्फ दो बड़े चम्मच घी का यूज़ किया है और घी को हम मेल्ट होने देंगे। और देखिए घी हमारा मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, जिसमें मैंने लिए हैं दस बादाम लिए हैं, एक टेबल स्पून के लगभग मैंने काजू लिए हैं और एक टेबल स्पून मैंने किशमिश का लिया है। काजू और बादाम को मैंने छोटे-छोटे पीसेस में थोड़ा कट कर लिया है। अब इसको हम फ्राई कर लेंगे घी में। फ्लेम हमने रखी है मीडियम टू लो के बीच में और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे ड्राई फ्रूट्स को। ड्राई फ्रूट्स फ्राई करने से ये होता है तो जब हम इसको हलवे में डालते हैं तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, लेकिन ये ऑप्शनल है। अगर आप इसको फ्राई करके नहीं डालना चाहें तो इस तो बिल्कुल सिंपल तरीके से भी बाद में इसको डाल सकते हैं, लेकिन फ्राई करके डालेंगे तो टेस्ट थोड़ा ज़्यादा बेटर आएगा। और देखिए ड्राई फ्रूट्स हमारे फ्राई हो गए हैं, इसको हमने निकाल लिया है। और अब इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच घी के और डालेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर सूजी को हमें भूनना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए थ्री फोर्थ कप के करीब मैंने सूजी का यूज़ किया है, मान के चलिए एक कप से थोड़ा सा कम। और सूजी को भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे घी के अंदर। फ्लेम हम रखेंगे मीडियम टू लो के बीच में और बहुत अच्छे से हम सूजी को घी के अंदर भून लेंगे। सूजी हमारी जितनी अच्छी भुनी होगी halwa हमारा उतना ही टेस्टी बनेगा। तो इसको लगातार चलता चलाते हुए हमें अच्छे से भूनना है। तो देखिए सूजी को हमें इतना भूनना है कि इसके अंदर जो कच्चापन होता है वो भी ख़त्म हो जाए और इसमें एक थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए। लेकिन इसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होना चाहिए, बस थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जा, हो जाए तो सूजी हमारी परफेक्ट तरीके से भुन चुकी है। और ये देखिए, ये आप देख रहे हैं सूजी हमारी भुन गई है। बस इतना ही सूजी को हमें भूनना है। जिस तरह से हम suji ka halwa बनाते हैं, थोड़ी ज़्यादा सूजी को भूनते हैं, उतनी सूजी को हम इसमें नहीं भूनेंगे। और देखिए अब इसमें हम डालेंगे दो मैंने केले ले लिए हैं और जिसको इस तरह से मैंने पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है। और उस केलों को आप थोड़े कोशिश करिए कि थोड़े मैशी से केले हों, तभी इसका टेस्ट ज़्यादा थोड़ा सा अच्छा आता है। और केले को भी हम सूजी के अंदर मिक्स कर लेंगे। और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि ये मेल्ट होने लगे हैं केले, इसमें अच्छे से मिक्स होने लगे हैं। तो इसको लगातार हम चलाते रहेंगे। फ्लेम हमारी अभी भी मीडियम टू लो के बीच में है। और ये देखिए, ये आप देख रहे हैं इस केले सूजी के अंदर बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं।
और सिर्फ एक दो मिनट के अंदर ही एकदम घुलने लगेंगे ये। और ये देखिए केले हमारे अच्छे से घुलने लगे हैं। अब जो है हम इसको स्पैचुला से इस तरह से दबाते रहेंगे जिससे केले हमारे सूजी के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएं, क्योंकि जी केले जितनी अच्छी सूजी के अंदर मिक्स होंगे उतना ही इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसको इस तरह से आपके स्पैचुला से या कोई भी चम्मच हो उससे इस तरह से आप इसको मैशी कर लीजिए बिल्कुल। और इसीलिए हमने कहा है कि इसमें जो आप केले थोड़े से गले हुए लेंगे, थोड़े से मैशी मैशी से लेंगे, तो वही इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है, उसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है। और ये देखिए, अब आप देख रहे हैं कुछ ही देर में केले हमारे सूजी के अंदर बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं, केले बिल्कुल घुल चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे चीनी। तो मैंने यहाँ पर एक कप चीनी का यूज़ किया है। चीनी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि हमने इसके अंदर केले भी डाले हैं जो अपने आप में बहुत मीठे होते हैं। तो चीनी को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सूजी के अंदर और एक दो मिनट तक इसको भी हम लगातार चलाते रहेंगे। और जब आपको लगे कि सूजी केले के अंदर, सूजी के अंदर चीनी हमारी बहुत अच्छी सी मिक्स हो गई है, तब इसको हम इसमें डालेंगे दूध को। इसमें दूध का ही यूज़ होता है, इसमें पानी का यूज़ आप ना करें। दूध के डालने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो इसमें मैं डालूँगी दूध। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल उबला हुआ और रूम टेम्परेचर पर दूध लिया है। एक एक कप करते हुए इसमें हम दूध डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर टोटल तीन कप दूध का यूज़ किया है। और देखिए तीन कप दूध इसके अंदर हमने डाल दिया है। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे और थोड़ा इसको चलाते रहिए आप कि इसमें सूजी के लंप ना पड़े। तो इसको लगातार हम इस तरह से चलाते रहेंगे और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि सूजी जो है वो दूध को एब्जॉर्ब करने लगी है। और अब इसके साथ में हम डाल देंगे जो हमने ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करके रखा था वो भी डाल देंगे। बस थोड़े से मैंने उठा लिए गार्निशिंग के लिए। और ड्राई फ्रूट्स आप यहाँ पर अपनी पसंद के जो भी आपको पसंद हो या आपके पास अवेलेबल हो आप यहाँ पर उसका यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए लगातार चलाते हुए आप देख रहे हैं सूजी हमारी थिक होना शुरू हो गई है, ये फूलने लगी है और जितना भी दूध हमने डाला था वो एब्जॉर्ब होने लगा है। और ये देखिए कुछ ही देर में आप देखेंगे कि दूध सारा इसमें एब्जॉर्ब हो गया है। अब इसको हम लगातार चलाते रहेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको हम और पकाएंगे। और ये देखिए अच्छे से ये थिक हो गया है। अब इसको हम कवर करके रख देंगे सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए। फ्लेम हम ऑफ कर देंगे।
आप चाहें तो इस स्टेज पर इसमें केवड़ा वाटर, गुलाब जल या इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। और ये देखिए दो तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि सूजी ने जितना भी दूध था वो सारा एब्जॉर्ब कर लिया है, हलवा बन के हमारा तैयार हो गया है। अब इसको हम सर्व करेंगे। तो मैंने इसकी प्लेटिंग कर ली है और देखिए, देख रहे हैं कितना ज़बरदस्त हमारा केले का हलवा बन के तैयार हुआ है। और जिसमें जो थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हमने बचाए थे ना, उसको मैंने इस तरह से डेकोरेट कर लिया है। आप चाहें तो अपनी पसंद के इसको किसी भी तरह से डेकोरेट कर सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी हलवा बनके तैयार होता है, बहुत ही मज़े का बनता है हलवा। ये देखिए मैं आपको इसको पास से दिखा रही हूँ कितना ज़बरदस्त ये हलवा बनके तैयार हुआ है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे उम्मीद है कि मेरी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी और मेरी रेसिपी को आप अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें, दुआओं में याद रखें और इस नई रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें, दुआओं में याद रखें। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।